वाहिग्र जी का खाल सा वाहिग्र जी की फते है। एक कॉंटिन्यू सीरीज और जाना एक एपिसोड पेंती चाली कमेंट दा अपलोड कीता जानदा है। तुसी अपने गुरु दे प्यार विच बैठके इस वीडियो नूँ फॉलो करना है। नाले ते सहज पाठ कर देयां कर देयां। गुरु अपदेश सोच सुबावच इं नूँ प्रेर्थ कीता है। कुछ संस्थामा ने इसनू खुद आप सहज पाठ करो दी लहर बजों प्रेरना दिती है। कुछ कने स्कूल, कॉलज, युनिवस्टियां दे स्टूडेंट्स नू प्रेर्थ कीता है। सारे आंदा बहुत अनुवाद अपन सारा ने प्रेर्थ कर दे रहना है। जिनना ने हाले तक सहज पाठ नहीं शुरू किता। तुसी यूट्यूब ते जाना ओथे गुरुग्यान टीवी तो अनुए लोगो दखाई देगा। इस लोगो ते गुरुग्यान टीवी ते जाके तुछ सब तो पहला सब्सक्राइब दा बटन जरूर दबा देना ताके हर नमी वीडियो दा नोटिवकेशन तो अनुपहुंच जावे। तो ते एक प्लेलिस्ट है S.G.G.S. सहज पाठ बिद मीनिक्स। तो तुसी फिछले सारे एपिसोड्स सुन सकते हों। तो जाना एपिसोड अपलोड होंदाए। तो दाप सहज पाठ करो अति हो नान प्रेट करो। आज आप पहुंचे हां। गौडी गौारेदी भी है। इस तरह बक बक गौडी राग नियां किस माने। सुहला सहब दे अंदर गौडी देनल दीप की जड़ा राग हों मिक्स कीता गया है। उन्ते गौडी दीप की। इस तरह ए रागी सिंगा दा अबजेक्ट है। गे एसे आंगदे उपर जिड़ा अठारमा शब्द है। उदे तक गौडी बैरागन है। सत्कुर्ण सचे पात्षा इन्हारागांदे विचाप गौण दे संते गौण दा इते संदेश है। पहले पात्षा अतानगों नानक सेवजी महराजी दाए शब्द है। सडे मानदे अंदर जितनी खिच दुनिया दे प्राप्तियां ते दुनिया दे पदारत, दुनिया दे रसादी है। उनी खिच रबदे गौणानू प्रापत करना, रबदी बक्षिश प्रापत करनी, फिर रबदे उपधेस अपने अंदर भसोने ये उतनी खिच नहीं है, जितनी खिच दुसरे पास है। ये मानदा दरोग है। दूसरा, मान बहुत अनाद मानदा है। उसांग बेटे, संगी परवाव दे बेच निंदा चुगली इंगला चाल दिया हूँ, थांकार रास दियां गला चाल दिया हूँ। लोब रास दियां गला चाल दिया हूँ। बढ़ियां चंगियां लग दियां माननू पर ये गुर्बानी दी गले चल दी होगे गुर्मत दी गले चल दी होगे तिम मान दे अंदर उतनी खिच नहीं है जितनी उस पासे है इनू रॉंग अटेंशन के है उजो रॉंग अटेंशन है ये माया है इसे करके ही रबदा मारग मनुखतों को लिया रहेंदा है दूसरे मारग वेचे उल्जदा रहेंदा है इस रभी मारग देली जो कुछे दे अंदर चाहिदा है गुडी प्रीत चाहिदी है गुरु देनाल फिर गुरु सेव दे उपदेशानू समझन दी सोजी चाहिदी है फिरु ना उपदेशानू जिन्दगी चे जयाँ सके प्यार जजबा चाहिदा है लगन चाहिदी है इदे ली उतना यतन मानन नहीं करता जतना यतन दुनिया दिया प्राप्तिया लिका रहें इस माननू जेड़े रोग लगे होएने एकता रोग है वो रोगां करके ही उदर अटेंशन खिच लियादा है वो जेड़े रोग लगे ने उदर ले एक ओख़द है कि मेडिसन है वो कि यह मंतर मान दे अंदर ली दिशा नू डाइवर्ट करके सही दिशा वाल गुरू के मारग वाल रब दे मारग वाल लौन वास्ते जो गुरू पाथशा वालनों दिती हुई रभी सला है वो गुरू दे उपदेश ने इदा मतलब एते मंतर मूल मुडली सला तेरे मूलनों तेरे तोर अंदर ली दिशा नू बदलन वास्ते मान वास्ते ने अउखद मंत्र मूल मान के कहें एक वाहिग्रु जीवाल लौन वास्ते तेरी मान दी दिशान पर जे कर द्रेड चेत की जैरे एक शर्ट ला देती जे जे तेरा मान द्रेड हो जावे जे तुन्दिय चेता शक्ति यादास्त ते यादास्त दे विच ए अवेर्नेस होवे चेतना होवे कि मैं गुरु दे उपदेशानू याद रखनाए जिंदगी चेवनाए जे एदे अंदर इस तरहन दी पावना द्रेड चेत की जैरे दी पावना आजावे पैसा कमाउना है लोग लालच विच लेए गुरु दे अपदेशनू मान के सबर संतोख देवे पैसा कमाउन लेगी यतन करना है अपने परिवार लेगी अपने बच्यान लेगी करम करने ने गुरु दी कॉम देलेगी समाज देलेगी परपकार भी करने ने उते ले अंदरों द्रेड होवे है ते गुरु दे उपदेश मनन वास्ते अगर द्रेड हो जावे ते याद रखन्दा यतन करे द्रेड चेत अंदरली मत जेडी है ओ उद्मी हो जावे इस मार्गते ते नाल सुचेत हो जावे उदे ले जो ओखद है मेडिसन है ओ गुरु दे उपदेश ने रोग केड ने जानम जानम के पाप करम के काटन हार हाली जायरे असुआ आम तरते यह दो शबद न देखके शबद बाध लदना जानम वारण नहीं से जैनम जैनम के मान दे अंदर फतानी औन गिनत वारी किसे ना किसे दी निंदा करम दा रास जा गया होएगा ऐसे जीवन विच अंगिंत वारी निंदा कीती है कुछ जिन्ने वारी भी निंदा करंदी पावना निंदा करंदा जजबा निंदा करंदा रास जागिया है उस रासने पाव जनम लेया है अंदर उतने वारी इस मानने जुबान राहीं कना राहीं जो भी सुननते करंदा कर्म कीता है वो पाप है नहीं करने चाहिए देशिया खुवाई इसे तरह ऐसे जीवन दे विच पता नी अनगिनत वारी इस मान ने किसे ना किसे प्रती नफरत कीती है नफरत विच आके उदे वारे तर्चा कीती है कुछ फैंसले लेने कुछ कर्म कीते ने वो जितने वारी भी अंदर नफरत दा जनम हुए है उ मानने ते मात ने इदे कन्ना ने इदे जबान ने कर्म कीते ने नहीं करने चाहिए देशियो पाप है फिर उदी आदत पैजान दी है जो दो बार बार करेगा आदत पैजाएगी एक नी दो नी अनगिंत किसम दे ऐसे मनुखी सुबाओ दे विच मनुखी सोच दे विच ओर रास ने जड़े जनम लेंदेने नित जनम लेंदेने जनम जनम के जे सुचेत नहीं होएगा ते नित ही इदे अंदर हमले पेंदेने हमले बज़देने तो जनम जनम के भाप कर्म के जेडे मानते मात ने भाप कर्म की तेने उदियां आधता पक गिन्याने आता कटियां नी जा रही जा रही जा ते उन्ना आधता नू इस ओखद ने दवाई ने इदे रोग नू कटना पर जे कर द्रेड़चित की जाए रहे है। डॉक्टर की करेगा। जे पेशेंट कहेगा मैं दवाई लेनी होई नी। जे पेशेंट कहेगा मैं इंजेक्शन लबौना ही नी। डॉक्टर की करेगा। जदो सुभाव गुरु दे उपदेश मनननु त्यारी नी हो रिया ते सुभाव बदलेगा कि इसलेए साथ गुरु सचे पात्षा साड़े अंदर चेतना राखरे तानु अवियर कर रहे अगर गुरु दी बक्षिश प्रापत करनी है ते मान द्रेड चेत होके गुरु दे उ उपदेश नू समझ के अपने सोच ते सवाव दी पड़ चोल करे ते सोच ते सवाव नू बदलन्दा यतन करे मान एको साहव पाई रे तै मना तै पाई सोन एको एक मालक वाहिग्रु जी हना वाहिग्रु जी दे मार्ग ते तुरके ही बक्षिश मिलनी है वाहिग्रु जी रब्बी उपदेश नू सोच सवावते लागू करांगे, तद ही अंदर गुर्मत सवावते गुर्मत जीवन पैदा हुएगा। तद ही अंदर ओ प्राप्तियां जो लगन है, जानून है, जज़बा है, लिव है, गोणने, परवकार दी बिरती है, सेवा पावना है, तद ही अंदर जागेगी। शेवाहिरुजी, तेरे तीन गोणा संसार समावें, अलाखन लखना जाई रे रहाओ। ये वाहिरुजी, तो आडे निजम देवेचे, जो तेन गोण पैदा कीतेने, तेरे तीन गोणा, ते तेरा पैदा कीता होया संसार, एलोक, मनुख, जीव, इदे बेचे, समाज आन्देने तेन गोणा मिलेचे, तेन गोणा तो आनू याद होणेगे, पिछे आपा भीचार आसी, फिर रिपीट कर लेने है, हर वेले तमोगोण तमादी विर्ती मेननू कुछ मिले, मेननू प्रापत होवे, जो कम करने ने, प्रापती दे ले करने ने, उदेच बंदा सेलफिश हो जान्दा है, लोबी हो जान्दा है, अपने लिए, अपने परिवार ली, अपने पद्वियां होन, उप पद्वियां दे लालच दे विच, फिर तरलो मच्ची होन्दा है, चुस चलाकियां भी बरतदा है, हर हीला बरतदा है, उनू रजोगोण के ने, पद्वी एक जिम्मेवारी होन्दी है, पद्वी एक ऐसास सुन्दा है, पद्वी एक चैन्स पर पदवीद अलालच तरह जो गुण बर्याना क्योंकि उदिछ तमा आगी, कुछ प्रापत करनी इच्छा आगी पिर है सतो गुणा, सर्मदे कर्म करने ने असली मकसद पता नहीं, किसली करने ने दुन्यावी मंगा वास्ते, दुन्यावी प्राप्तिया वास्ते, ये सतो गुणा है सर्मदे करने ने दुन्यादे प्राप्तिया नहीं जिस करके अलाख ना लखना जाई रहाओ अलाख वाहिग्रु सचे पात्षा नूँ वाहिग्रु जी दे मारग नू रब्बी उपदेश नू सचे ग्यान नू ये समझदा नहीं लखना खुदी सुजी नहीं हो दिये नू क्यों? क्योंकि उस तमों गुण देवेचे सेल्फिश हो के कि दे अंदर इतनी खिचो ही भी है दुनिया दिया प्राप्तिया दी शकर, खांड, माया, तान, मीठी हम तो पंड, उचाई, रे असी इस अंदर ली उस पासे दी जो खिच है को सांग पासे दीखे चे दो नियावी प्राप्तियां दीखे चे उस नू इन नाम मिठा मानलिया, इन नाम मिठा मानलिया गुरु सहम दे हुन देया शकर ते खांड, दो सब तो स्वीट डेश मनिया सी जदो किसे प्रोणे ने होना कैस्ट मेहमान ने होना उनू जाता शकर विच के उपाके या खांड विच की उपाके दिता जानदा प्रातन समयाच एक कहावत भी सी कि ये किसे लड़की दी सास कंजूस है ते थोड़ी स्ट्रेक्ट है तो की अपने कोल कभजेच रख दी सी कि ते मेरी नू ज्यादा न वर्थ सके ते जे कि ते उस ती दा उस लड़की दा प्रा उनू मिलनाँ दा अपनी पैन दे सौरे कार ते उस सास इतनी कंजूस उस मंगदी ये सस्टो माजी की दे दे कंदी ने की तमक गया उनू पाउणनी दिन्दी ते ओ दी अंदरों एक तडफ हुन दी सी ओ तडफ दे विच उस रंजश दे विच उस गुसे विच कहन दी सी के सस्टे तेरी मज मर जये मेरे वीर नू सुख की खांड पाई मेरे वीर नू तो क्यों क्यों नी पाया उनना समान्ने आदे विच क्या हो दे विच खांड दे विच क्यों की पाके देना जा शकर विच होना एक बहुत कमाल दी डेश मन्नी सी सत्तकरुजी कहन दे भी जिमें सब तो सुवादली डेश किसे हद तक जो खाणा खादा जान्दा सी उतो बाद क्योकि उन्हेंने फिजिकली कम करने उन्देसी खेतां देवेच फिर की वाली की पाके खाण्ड जा की पाके शक्कर जीड़ी खादी जान्दी सी नाले तो डाइजस्ट कर दी सी खाने नू ते नाले ओ ताकत दिन्दी सी इसलिए उन्हों बड़ा उत्तम मन्निया जानदा सी जिमें शक्कर ते खानड नू मिठा ते उत्तम मन्निया गया न सथकुरु केन्द इद्धा तो दुन्यावी प्राप्तिया नू मिठा मानके न तेरी सोच विच तेरी थिंकिंग दे विच एक हल बैठगी है कि मेरे लिए सब तो उत्तम है दुन्यावी प्राप्तिया ते सब तो मिठा तेनू उन्हा प्राप्तिया अंदा रास है सत्गरु कहने ए तू अपनी सोच दे उपर एक पांड चुकी होई या खोवा ही क्योंकि तेनू सोची नहीं है पैसा प्रोपर्टी दुनिया ते बहुत कुछ हो सकता है सब कुछ नहीं है किसे ना किसे हाद तक जिन्दगी नू सोखा जाता बना सकता है पर हर हलात बिच नहीं इसलिए सत्कुरु जी केंदे अंदर पर लिखा पैगिया रात अनेरी सूजसनाही लाजटू कस्मु सापाईरे केंदे जी में एक रसा उपर बन्या होया है एठा लट करिया है उस रसे नू फढ़के उपर चड़ना है अनेरा है पर उपर जड़ा रसा है उदी गाठनू चुहा मुसा हुंदा चुहा चुहा चुकरे है लाज़ उन्दा रसी मुसा चुहा तूकस चुकरे है एक कहावता ने जरूर सानू सिखना चाहीद है गुरुगरान सेफ़जी दे अंदर कहावता कि मैं रम्ज बनाके पेश कीता हुंदा इस कहावत ने कि लाज़ मुसा टुकरे है रसी ने चुहा टुकरे है इनो इदा रम्ज दसी कि तेरी जड़ी उमर है प्यारे है एक एक स्वास कट दी जा रही है कि समा ऐसा एक चुहा है हर स्वास तेरी उमर नू कुझ सेकंड बोर छोटा कर रही है तेरी उमर मुक दी जा रही है इदा मतलब रम्ज की है कि जिंदगी दी वैल्यू है प्यारे है इनो समझे ते तु जिंदगी दी वैल्यू नू समझनी रहा तेरी जिंदगी कट दी जा रही है तेरे अंदर ना समझी दी हनेरी रात है रात अनेरी सूज सनाही लाज टूकस मुसापाई रे तेरी उमर कट दी जा रही है तू इस पासे त्यानी नी दे रहा तेरी जिंदगी बड़ी कीमती है तू इस पासे त्यानी दे रहा क्यों कि तू था अपने सवाओं सोच दे पिछए लग रहे हैं मॉनमुक करा है त Zarand stuff lag गये गुरमख मीला भड़ाई ही ही रह एक मॉनमंक होके जयोंना इक गुरमख होके जयोंना मानमुक जो सवाओं कहने जो एडी सोच दागी जह रहें ना करना चोंदा है. तो जिन्दगी दे विच पठकना दा दुख सेहेड़े है, मानमुक करा है, ते ता दुख लागय है. ये पठकना तेरी, उल्जन तानी तेरी, बदी जाएगी, ये उल्जन तानी तेरा दुख है. दूसरा तरीका है गुरू दे मुख विचो निकले हुए उपदेश नू समर्पे तो की सोच सवाउते लागू करके गुरू दे उपदेशा नू मनना गुर्मक जीवन है उनू मिला बडाई रे बडाई दे यार थे ते बक्षिश है रब दियां नजरां विच गुरू दियां नजरां विच उनू बक्षिश मिल दी है क्यों बक्षिश वाला जीवन है इदा कहलो बहुत सारा पैसा आगया कीमती कार बना ले है पर कारदे विच एक ताहित पाक नहीं परिवार दे मेंबर एक दूसरे दियां पावना मानी समझ रहे एक दूसरे दियां पावना मानी चोटा मार रहे ने कर विच खलेश है पैसा ताह आगया प्रपरटी ताह आगी बक्षिश नहीं आई है सत्कुर्ण सचे पात्षा केंदे बक्षिस्ता गुर्मख जीवन बिच मिलेगी इसलिए जो तिनकिया सोई होवा किर्टन मेट्या जाई रे उन्हाने मानने मातने जिस्तरां दे कर्म कीते है जिस्तरां दे कल्चर बिच मनुख गुरुआ पोया उस्तरां दाही उन्हाद दे अंदर संसकार बनगे कर्त दे अरताय संसकार मानते मातती कीती हुई किर्टनसार उन्हादा सुभाव बनगया उन्हादिया आदिता बन Cash movement मेटिया नहीं जादिया आख हुआ। फिर रबदार निजम की है। जो मनमुक होके जोएंगा। फिर उन्हों पठकना बेच ही इस निजम ने ले जाना है। जो वाहिग्रू ने करना है। खुबा परना है। अगर गुरू वाले पासे तुरेगा। एस सोच सुवावनू लगन दी करता है। जेडी बनगी ना उमेटी नी जान दिया खुबा हुआ। उधे अंसार ही जिंदगी चल दीया। सोपर परे नहों वहें उने जो राते रांगलाई रे जेडे। गुरू दे प्यार विच प्यार दे रांग विच पिजे रह देने। वाहिग्रू जी द जान दा जजबा, लगन, जनून मिल जान दा। एक लिब लग जान दीया इस पासे तोरण दी। जिन्ना नू रब दे पैविच जीवन जेवन जेवन दा एक अनांद रास बण जान दा है। सत्कुरू केंदे ओ अंदरों गुणानल परे हुंदे ने। तो पर परे नहों जान दे गुण कट दे नहीं, उन्ना दा जजबा कट दा नहीं, उत्राचडा आजान गे, उत्राचडा दे बावजूद भी बिगन रुकावटां दे बावजूद भी उस गुरू दे मिशन ते तुरे रहन देने, ते मनमुख डोल जान देने। तेनकी पांक होवाई जे चरण तूडी जे डे गुरू दे प्यार वेच गुणानल परे रहन देने, गुरू दे मारगते तुरे रहन देने, उन्ना दी जे चरन तूडी मेल जावे। चरन तूडी की है? चारन रब दे गुण ने गुरु दे चारन गुरु दे अपदेश ने ओ गुर्मक जीवन दे अंदर गुरु दे अपदेश मनन दी पापना हुंदी है ओ गुरु दे अपदेश उन सार फेंसले लेंदेने कर्म कर्देने गुणा वाला जीवन उन्दाय गुणा नल परवकार करदेने उन्ना दे चंगे कर्मा दा उन्ना दे गुणा दा पर वापपय जाना इनू केंदे निचारन तूड़ी जे साड़े ते भी पर वापपय जावे भी असी भी उन्ना वर्गे बनिए तां तो मूड़ा किश पाई रे तां ए जड़ा मूरख माना ना तां ही कुछ प्राप्ती कर सकता गोड़ी चेती महला पहला ए गोड़ी चेती है पहले पात्षा गुनान पात्षादा शब्द है गोड़ी रागदा स्तार्मा शब्द है कत की माई, बाप कत केरा, कि दूँ थावों हम आए, किकत है असरीर, किनु समझें दा जतन के, सरीर दा बाप केड़ा है, सनुपत है, सरीर दी मा केड़ी है, सनुपत है, पर एक साड़े अंदर जीवन है, ओजीवन जे मनमुख है, तो दी मा केड़ी है, तो दा बाप केड़ा है, कि तो आया है जीवन? क्योंकि जिदों मनमुक्ताई दे कुसांग बिच बैठदा सी कुसंगियान ये गल्लां बार बार अंदर पेंदियां सी पता नी केडी गालने कदों इस पासे तो रिया सी ओ जड़ी कुसांग सी ओही दी मा सी ओही दा बाप सी इन्हों समझदा नी कितों आया है जीवन अगन बेम बजल पीतर ने पजे काहे कम उपाए पर जिड़ा ये सरीर है सरीर ता माता दे गर्ब विच माता दा रकत ते पिता दा बेंद खुदे तो पैदा हुए या सी उस चीज नू समझे ता ये ने इस गल नू समझे नी के केड़े कम उपाए ता नू रब ने पैदा कीता है असा उदा एक मकसद है असी एक इंसान बनके चंगे इंसान बनके गुणा वाले परपकारी बनके गुरु दे पुतर बनके जेवन है के मकसद सी और इस मकसद नू हर कोई जानना सकया मेरे साहेबा कौन जाना है गुण तेरे कि मेरे मालक वाहिरु जी तौडे गुणा नू तौडे परपकारानू कौन जान सकता है सिब्यानत हों, बाकमाल हों, कहे ना जानी, ऑगन मेरे रहाओ, जे आसी समझना चाओंदे हां, कि मेरे अंदर मनमक सुबाओ दी मा केड़ी है, मनमक सुबाओ दा बाप केड़ा है, ते साड़ा मनमक सुबाओ आ कित हों गया, ते साड़े सरीर दा माता पिता राही जो जन्म होए है, ते साड़े जिंदगी दा असली मकसद की है, जे ए समझना है, तब पावना है रखनी पवेगी, कि वाहिगरू सचे पात्षा दे गुण ब्यानतने, ते साड़े आउगन बहुत ने आखुगा, गुण वाहिगरू जी ऐसा गुर्ग्यान दा चानन है, उसने ए दोनों गल्लां दखा दे नियाने, वाहिगरू जी दे गुण गुणा दी कीमत, साड़े आउगन सुभा हो दे, सोच दे, और उन्हा आउगनानू किमे दूर कीता जावे, ये सब कुछ वाहिगरू सचे पात्षा दे, समझा होना ह पुदी माँ, पुटी मात सी, उन्हों पैदा करनवाला बाप, एही मान सी, जीड़ा मात पिछे लाई बेठा सी, ए आया सी, पसांग बिचों जीवन, फिर समझ लगेगी, जी गुर्मक जीवन प्रापत करना है, तो एक गुरू की मात, एदी माई, पिछे आया सी, मात माता पिता संतोख, फिर ए मान सबर संतोख वाला बनेगा, एदा बाप बनेगा, फिर गुरू नुब बाप, गुरू नुब पिता, वाहिग उजीवन पिता, जीड़ा मननेगा न, पिर एदीWhere संसार ररेह, इजीडा मान है, मान ईस स्रीर बिच नहीं बिचर गा, मान तुब आओ सोच दे बिच पठकदाए बारों ता मनोखदा सरीर है अंदरों मान पशू परविर्थियां में जानवर परविर्थियां में जेहुंदाए कि इदा ए जेहुंदे जी के मान पता निकिने तरानिया जुनिया पोगदाया को है सतन गुरुजी देखा रेने के ते रुक बिर्ख हम ची ने के ते पशू उपाय तासी कि इनने रुखा नू बिर्खा नू देखेया के पशू आनू देखेया उन्ना अंदर घोण भी ने उन्ना अदर अगन भी ने जे उन्ना वर्गे गुण अपने विच लए आवे ता एक गुर्मक बाढ़ना इनू सोखा हो जाएगा जदू उन्ना वर्गे अउगण अपने अंदर लेके होंदा है ये मानमख बन जादा है तो रुखां ते बिर्खां दा एक जड़ा ओगण पक ए है कि उन्ना दी जिन्दगी दे विच कोई मंजल नी ते मंजल ते पहुंचन वास्ते ओके ते जान दे नी एक थाते रुके होई नी जेड़ा सबाओते सोच एको थाते रुकी होई है एस्वारन शिंगारन वालत तुर्दी ने गुरू दी बक्षशे दी मंजल है उदर जान दी नहीं ता एम मानमख मान रुखां दी तरा जिया हो रहा है ए रुख दी जूनी बेच है पशू उन्हा दा भी कोई बहुता बड़ा लक्ष नी खा लेया पी लेया बसो लेया तुर फिर लेया ए दूबाद कुछ नहीं जे मनुख दा भी लक्ष एत्वक ता की ए खालेया पीलेया हंडालेया nothing else फिर मन पशुआं मंगू जयो रहे है पशुआं दी जूनीच जयो रहे है ब्रिक्षां दी जूनीच जयो रहे है जे ब्रिक्षां दा गोण लेलेंदा ब्रिक्ष दे कोड़ गोण है बड़ा उदे कोड़ जिरांद रुखां दी जिरांद बड़ा सा परसंतोख है उदे कोड़ परपकार है, कोई बटे मार दाय, उनना नुभी फाल देन दाय, हरेकनु शान देन दाय, कोई वैर वरोध नी, उदा गोण परापत कर लवे, तफिर जंगा अंसान गुर्मक बान साकता है। अशुआ कोड़ गोण ने, गोण परापत कर लवे तफिर गुर्मक बान साकता है। ये रमज मेरे गुरुप पात्षादी बानी ने समझा उनी है, केते नाग कुली महे आए, केते पांख उडाए, नाग गांदी कोल, सपांदी कोल, सपांदी कोल की है, जहर बान देने, मौत देने, जह मनुखदा मान भी नफरत दी जहर बांद रहे है, अंकार दी जहर बांद रहे है, लोब लालच दी जहर बांद रहे है, उसे जहर बे जहुदा उही जहर बांद रहे है, ते एमान सापदी जो नीच प्या हुआ हुआ है, बानो सरीर मनुखदा मान सापदी जो न इसे तरह मान पंची बन दाए बख बख पंचियां दे अउगण अपने अंदर रख दाए के मान चौरहसी लख जूनियां ऐसे जीवन विच होगी जा रहे है हाट पटन बेज मंदर पन्ने कार चोरी कारे आवाए के मान इदे अंदर निमर्ता दा गुण सी इदे अंदर चंगे चंगे गुणा दी हाट आगी इने अंदर चंगियां पावना माँ चंगे सोच चंगे जजबे उदा एक पूरा अंदर शहर है अब कुछ अंदर है पर अंदरों ही चोरी-चोरी मान उसनुंपा न देंदा पुटी जीव दारंदे माँ एक बच्चा जब बच्ची जदो छोटे हुंदेने ममी डैडी ने ब उना दा मान के जड़ी ममी डैडी बल खिच है न इस खिच दे हाट नू खिच दे बजार नू चोरी-चोरी अंदरोपा न देंदा है ते उदी खिच फ्रेंड सरकल बल हो जानदी है दुनिया ने रसां कसा बल हो जानदी है ते मन पता ही नी लगन दा चोरियों-चोरियों उदे अंदर माता पिता दी आग्या कारता दी जड़ी हाट सी आग्या कारी होना माता पिता दा हुकम मनन दी जड़ा अंदर विचारां दा शहर सी सोचां दा ओपा न देंदा है ते चोरी करके एदे अंदर इनू पता ही नी लगन देंदा ओपा अभना मा राख देंदा है इन्हों मम्मी डेड़ी दे अपने इस चंगे नी लगदा। इसे तरह मान मुखताई वाली खेच मान चोरी-चोरी अंदर राख देनदा है। चंगे सुबाउनु पान देनदा है। इन्हों हाट पटन विज मंदर के है। अंदर ही सुबाउदा एक महल है। चंगे सवाउदा। मान दी गोदीच दुद्द चणग द शी बड़ा चंगा सवाउद। चंगी सोच दा एक बजार है, अंदर ही एक इनसानियत दा कार है। ते मान चोरियों चोरियों उसनों पन दा है। कानके बारों मानमुखताईदे विचार कुसांग विचो खरीदे लेंदा पता ही नहीं लगनना कदों लेंदा है कि माने सब कुछ करदा है अग्गों देखाए पिछों देखाए तुझते कहां शुपावाए ये बाहर ता लुक शिपके कर लेगा पर वाहिगरुजी ता अं पिद्धरने उद्धर कुछ किछ पाएगा मन जेउंदा है मन मुखा मान जेउंदा है मनमत वाली सोच विच पर नाल थर्म दे कर्म्भी करदा ہے साट तीरत हम नवखंड देखे हाट पटन बाजारा साट तीरत थांते जानदाए नौखंडा वज पर्मन करदाए तर्म दे कर्मा दे एदे अंदर हाट बाजार वो भी सर्जदाए पर लेके तकडी तोलन लागा कट ही मैं बंजारा अंदर वाहिरुजी ऐसे बंजारे ने जदों इदे सुभावन सोचनु तोल देने ना पर्क देने तर निकलदा की है के इदे अंदर दुनियावी प्राप्तियां दी खिच ज्यादा है के दर्म दे मार्ग दी खिच काटाए इदे अंदर निन्दा चुगली दे रासमानन दी खिच बहुत है गुरु की विचार दा रासमानन दी खिच बहुत काटाए ते जदों जे एमान खुद बनजारे वाहिगरु जी नाले वपार करना चावे ते आप बनजारा बन जावे गुरु तो सेख के गुणादा वपार करना होवे गुरु की बक्षिश लेनी होवे ते सब तो पहला अपने सोच सुवावदी पर चोल होएगी ते रे नूं पत लगेगा ओ मैरा सुवाव के स्रादा बन गया जेता समंद सागर नीर परया ते ते अउगण हमारे फिर पता लगेगा जिमें समंदर सागर पानी नल परया होंदा है अंदर सभावो ते सोच कमजोरिया नल परी पईया खुआ फिर अर्दास निकलेगी दया करहो किछ मेहर अपावो डुबदे पथर तारेह वाहिगरु जी पथर वरगे कठोर मान तुसी तार देतेनें वाहिगरु जी साढ़े ते किरपा करो सोच सुभाव दिया कमजोरिया धूर करीगा जदो इस पावना देना अचमुच पावना बण जावे मेरी सुभावत ये मेरी सोच तेरे नों सिखी दी गालका उड़ी नी लगेगी, गुर्मा दी गालका उड़ी नी लगेगी, क्याँ समझ पैगी, जीएडा अगन बराबर तप है, पीतर वगय काती मेरे अंदर, एक शुरी है, रांग अटेंशन दे, उदे करके जीएडा ताप रहे है, आगदी नदी चाल रज्या दे, अंदर मनमुखताई चल रही है, अंदर सोच सुबाओदी बुणी हुई, उल्जन ताणी दे, ताणे बाणे दे वेचे, ए मन कुका मारदा पयाख हुआ, अंतोस्त नही है, प्राणवत नानक हुकम पशान है, सोख होवाय दिन राती, नानक जी बेंती कर दे ये गुरुदे उपदेश नू, रभी निजम नू पहचानेंगा, समझेंगा, उस रभी उपदेश अंसार सोच सुबाओदी नू परचोलेंगा, सोच सुबाओदी नू सुवारेंगा, शिंगारेंगा, ऐसा आत्मिक सोख मिलेगा, आत्मिक अनाद मिलेगा, होवे दिन र ये शब्द है अठारमा शब्द है रैन गवाई सो एक है दिवस गवाया खाई फिर पता लगया जिंदगी दी ता रहा था इदन चल दी पई है रात सौंके गवाली ते देन खान पीन बिच गवाले आ अपने गुरू लई वाहिरू जी लई कौम दे लई कुछ की तैनिया ख वाहिरू हीरे जैसा जनम है तोड़ी बदलाए जाए इहीरे वर्गा कीमती जनम जीवन तोड़ीयां बदले दुन्यावी प्राप्तियां दे बदले गवाई जा रहे हैं नाम ना जानेया राम का मूडे फिर पाच्छाय पच्छतां हेरे रहा हो सेंट्रल आइडिया है इनु जन्दगी चे लागू नी कीता है यह मूरुख मना तेरी जन्दगी चे पच्छतावा पनले पएगा पच्छतावे तो बिना तेरी कोई भी प्राप्ती नी वहेगी एक दन तनु मेहसूस होएगा तो जो भी पैसा प्रपर्टी पीछे सारी जन्दगी लाली ना तो आए ताहन दी इतनी खिच दुन्यावी प्राप्तियां ओ ताहन जेडा कदी जीदा आन्ती नी पाया जा सकता है ये ऐसा खूँ है जेडा कदी परदाई नी उनु कमोंदा है उन्हा जमाने जे तर नी तर एदे आर्थ है तर तीच दब दिन्दा से तोना चांदी उस बेड़े छिके उन्दे सी ऐसा उन्दा सी उन्हों तर तीच दब लेया और उदर तेरी चाहत नी बणी जो ब्यांत वाहि ग्रुजी है आनत ना चाहिया जाए उदर तेरी खिची नी बणी अनत को चाहन जो गए सो आए अनत गवाए जेड़े ब्यांत तान जेड़ा कदी तेरी चाहत पूरी होई नी सकदी तेरी पोखमारी नी सकदी उस तान नू चाहन वास्ते जो संसार दी उल्जन तानी वेचे इतने फस गे अपने खुद अपनी जीवन नू उल्जन तानी ब को पागट ओए अपने जत्ना नाल प्यारया कुछ नी मिलना कि अपने जत्ना नल मिल दा हुदा अपन लिया जिये मिला तब सब्सको पागट हो हर कोई प्रापत कर लेंदा बक्षित शिद्धानी मिलना कर्मा उपर निबड़ा है जह लोग चैसब को तेरे अंदर बक्षिश दी तांग किनी है ये दी बात बक्री है तेरा मन के होजे कर्म करदा है सुर्प के होजे कर्म करदी है खलता इते ने बढ़नी है कर्मा उपर ने बढ़ा है तेरी पावना के सपासे दी है तेरे जजबे दी दिशा के सपासे दी है तेरी लगन केड़े पासे है प्यारयं निप्तारात इस ग्ल्दा होने नानक करना जयना कीया सोही सार करें ज़ेस वाइग्रुजी ने 베나گ। शरी साजिये इतागा करना जोकरित है अधी दे स्रीकुदरत और वो ही अपने निजम देवेचे सारानी संभाल कर देने। गुरुदे मार्ग, गुरुदे पदेश ने, आदेश वावनु सुवारन, सोच नुशिंगार। उदेली है समझने, लिखने, जिन्दगीचे। पुलाचुकां दिखे मार्ग, वाईगरुदी का कालसा, वाईगरुदी का कालसा।